micro:bit के सेंसर्स जो डेटा जनरेट करते हैं, हम इस डेटा को स्टोर कर सकते हैं और फिर स्प्रेडशीट में इस डेटा का एनालिसिस करके डेटा से इंसाइट यानी उपयोगी जानकारी हासिल कर सकते हैं। जैसे मान लो एक मशीन चल रही है, वो मशीन की जो साउंड है हम उसे micro:bit पर लॉग कर सकते हैं और इस डेटा का चार्ट बना सकते हैं। अगर हम देखते हैं कि इस मशीन की नॉर्मल साउंड एक पर्टिकुलर लेवल की है, पर आजकल ये मशीन बीच-बीच में तेज़ आवाज़ कर रही है, जो ये चार्ट में ये स्पाइक्स दर्शाती हैं, तो ये स्पाइक्स इंडिकेशन हो सकती हैं कि ये मशीन में कुछ खराबी आ रही है। मशीन ख़राब होने से पहले उसे ठीक कर देने को प्रिवेंटिव मेंटेनेंस कहते हैं। तो micro:bit प्रिवेंटिव मेंटेनेंस के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। कई सारी मशीनों में प्रिवेंटिव मेंटेनेंस बहुत ज़रूरी होती है। जैसे एरोप्लेन का इंजन ज़रा भी ख़राब हो तो हम उसे जल्द से जल्द ठीक करना चाहते हैं ताकि फ़्लाइट के दौरान कोई प्रॉब्लम ना हो। इसीलिए एरोप्लेन्स में कई सारे सेंसर्स लगे होते हैं जो इंजीनियर्स को रियल टाइम डेटा भेजते रहते हैं। अब तो इस डेटा का एआई एनालिसिस यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या मशीन लर्निंग बेस्ड एनालिसिस भी रियल टाइम चलता रहता है ताकि प्रॉब्लम बड़ी होने से पहले ही अलार्म बज जाए। हार्ट पेशेंट्स के लिए जो नए पेसमेकर बने हैं वो भी कंटिन्यूसली डेटा गैदर करते रहते हैं। ये डेटा ब्लूटूथ से एक ऐप में ट्रांसफ़र किया जा सकता है और फिर इस डेटा को डॉक्टर को ईमेल किया जा सकता है। फिर डॉक्टर डेटा का एनालिसिस करके पेशेंट की हार्ट हेल्थ का पता लगा सकते हैं। इसे रिमोट पेशेंट मॉनिटरिंग कहते हैं। ड्रोन्स में लगे सेंसर एग्रीकल्चरल फार्म से डेटा गैदर करते हैं और इस डेटा के एनालिसिस से एक्सपर्ट्स पता लगा लेते हैं क्रॉप हेल्थ, सॉइल कंडीशन और अन्य जानकारी। और ये जानकारी फिर स्मार्ट फार्मिंग में काम आती है। आजकल तो स्टॉक ट्रेडिंग भी डेटा आधारित होती जा रही है, जिसको एल्गोरिथमिक ट्रेडिंग कहते हैं। अब सेंसर सस्ते होते जा रहे हैं और इसलिए 24/7 ये सेंसर्स बहुत सारा डेटा जनरेट करते हैं, जिसे बिग डेटा कहते हैं। ये बिग डेटा आधार बनता है मशीन लर्निंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का। इसीलिए डेटा एनालिटिक्स फील्ड का आज के दिन बहुत स्कोप है। मेरे विचार में एक यंग स्टूडेंट के लिए micro:bit में डेटा लॉगिंग और एनालिसिस के प्रोजेक्ट्स बनाना स्टूडेंट्स के लिए बहुत यूज़फुल एक्सपीरियंस होगा। नेक्स्ट हम समझते हैं कि micro:bit में डेटा लॉगिंग कैसे करते हैं। इस प्रोजेक्ट में हम micro:bit का वर्जन 2 यूज़ कर रहे हैं। micro:bit में हम डेटा लॉगर बनाना सीखते हैं। तो मैं make code dot microbit dot org में जाके एक नया प्रोजेक्ट शुरू कर रहा हूँ। इसका नाम मैं दे रहा हूँ डेटा लॉगर। micro:bit वर्जन 2 में डेटा लॉग करने के लिए अगर डेटा लॉगर का एक्सटेंशन आपको यहाँ नहीं दिख रहा है तो आप एक्सटेंशंस क्लिक करके यहाँ सर्च कर सकते हैं। यहाँ डेटा लॉगर दिख रहा है, बट मान लिया जाए नहीं दिख रहा हो तो आप यहाँ पे डेटा लॉगर सर्च करके उसको क्लिक करके उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। और अब डेटा लॉगर में हमारे को ये फर्दर कमांड्स मिल गई हैं।
तो सबसे पहले हम ये ला रहे हैं कमांड सेट कॉलम, जिसको हम ऑन स्टार्ट में डाल रहे हैं। सेट कॉलम कमांड आप ऐसा सोच सकते हैं जैसे कि हम एक डेटा लॉग करने के लिए एक Excel शीट बना रहे हैं और उसके कॉलम्स हम यहाँ डिफाइन कर रहे हैं। सो, मान लिया जाए सबसे पहले हम micro:bit के साउंड सेंसर की रीडिंग लेना चाहते हैं तो हम एक कॉलम क्रिएट कर रहे हैं कॉल्ड साउंड, और फिर वापस डेटा लॉगर में जाके हम यहाँ कह रहे हैं लॉग डेटा, और हम कह रहे हैं कॉलम है साउंड और इसकी वैल्यू क्या है, micro:bit में जो साउंड सेंसर है वो जो भी साउंड लेवल डिटेक्ट कर रहा है वो। इसको हम पहले सिमुलेटर में ट्राई करके देख सकते हैं। तो अगर मैं सिमुलेटर में यहाँ कह रहा हूँ show data on the simulator, तो यहाँ पर ये हमारे को दिखा रहा है, अगर मैं साउंड की वैल्यू बदलता हूँ तो ये उस डेटा को लॉग कर रहा है। पर इस वक्त ये बहुत ज़्यादा डेटा लॉग कर रहा है, हम नहीं चाहते कि इतना सारा डेटा लॉग हो, तो हम इसके लिए क्या कर सकते हैं, बेसिक में जाके एक पॉज की कमांड डाल सकते हैं। मे बी हम कह सकते हैं हर 200 मिली सेकेंड्स में डेटा गैदर करना। और अगर अब मैं यहाँ देख रहा हूँ तो जैसे मैं ये बदलता हूँ सिमुलेटर में वैल्यू, वैसे ये डेटा की वैल्यू बदलती है। नेक्स्ट हम इस डेटा को अपने micro:bit में ट्रांसफ़र करते हैं। तो अब ये हमारे को दिखा रहा है कि ये जो माइक्रोफोन है ये ऑन है और ये हमने micro:bit में कोई थोड़ा डेटा जनरेट किया है। तो अगर अब हम इस डेटा को देखना चाहते हैं तो इसके लिए आप अपना फ़ाइल एक्सप्लोरर खोलें और उसमें जहाँ पर भी micro:bit है वहाँ पर आपको एक फ़ाइल मिलेगी my data dot H T M. आप इसको डबल क्लिक करके खोलेंगे तो ये हमारा साउंड का लॉग यहाँ पे आपको मिल गया है कि ये टाइम है one second, one point three two second और ये साउंड की वैल्यू है। और ये जो डेटा है इसको not only कि हम टैबुलर फॉर्म में देख सकते हैं, यहीं पर हम इसको विजुअल प्रीव्यू भी कर सकते हैं। तो ये हमारे साउंड डेटा का विजुअल रिप्रेजेंटेशन है। तो हम एक से ज़्यादा सेंसर्स की वैल्यू जो है उन उनका डेटा लॉग कर सकते हैं। तो मान लिया जाए कि मैं साउंड और लाइट जो micro:bit में सेंसर्स हैं उनको लॉग करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ सेट कॉलम में प्लस करके यहाँ एक और कॉलम ऐड कर रहा हूँ एंड let's say मैं उसको कह रहा हूँ वो लाइट है, और फिर मैं लॉग डेटा में जाके कह रहा हूँ प्लस, यहाँ मैं कह रहा हूँ कि ये लाइट की वैल्यू, इस कॉलम का नाम लाइट है और इसकी वैल्यू क्या है, जो हमारे लाइट सेंसर में जो भी लाइट लेवल हमारा micro:bit पड़ रहा है वो। तो अगेन हम एक चीज़ और भी कर सकते हैं, अगर हम डेटा लॉगर में जाएं तो हमारे पास यहाँ पे एक और कमांड है which says mirror data to serial, और ये अभी ऑफ है तो मैं इसको ऑन कर रहा हूँ। तो इससे क्या होगा कि जैसे यहाँ पर हमारे को सिमुलेटर का डेटा दिख रहा था, जब हम ये प्रोग्राम अपने micro:bit में ट्रांसफ़र कर देंगे तो यहीं से हम रियल टाइम भी वो डेटा देख सकते हैं। तो मैं ये ट्रांसफ़र कर रहा हूँ प्रोग्राम, और अब यहाँ शो डिवाइस डेटा ये नया कॉलम आ गया है और इसको अगर मैं क्लिक करता हूँ तो ये हमारे micro:bit का लाइट और साउंड का डेटा है।
तो जैसे जैसे लाइट लेवल वेरी करता है वो हम वहाँ देख सकते हैं लाइट लेवल वेरी कर रहा है और अगर मैं साउंड करता हूँ तो वो साउंड का डेटा भी रिकॉर्ड हो रहा है। इसके बाद अगर हम ये अपने micro:bit से ये डेटा देखना चाहते हैं तो आपको अपने micro:bit को एक बार निकाल के फिर से डालना पड़ेगा और फिर आप अगर micro:bit में जाएंगे और माई डेटा लोड करेंगे तो अब आपके पास ये नया डेटा आ गया है साउंड एंड लाइट, और इसका आप यहाँ विजुअल प्रीव्यू देख सकते हैं। और अगर ये हमारे को दोनों वे दोनों सेंसर्स का डेटा यहाँ दिख रहा है, पर अगर आप एक का ही देखना चाहते हो तो अगर मैं साउंड पे क्लिक करता हूँ तो ये केवल लाइट का डेटा है। और जैसा मैं समझा रहा था कि विजुअल रिप्रेजेंटेशन ऑफ डेटा को देख के हम देख सकते हैं कि कब कब लाइट लेवल जो था वो बहुत कम हो गया था। अब मान लिया जाए आप कोई एक्सपेरिमेंट कर रहे थे और आपने कहीं कोई सीड प्लांट किया था और आप देखना चाहते थे कि प्लांट की ग्रोथ में लाइट का क्या इम्पैक्ट है, एंड लेट्स अज्यूम ये data over a over a period of days हमने लॉग किया था, तब हम देख सकते थे कि अगर किसी प्लांट में जो लाइट वैल्यू है वो कम रही अगर थ्रू आउट तो उसकी ग्रोथ क्या हुई वर्सेस एक और प्लांट जिसमें हमारे पास दो प्लांट थे और दोनों के पास हमने ये micro:bit का डेटा लॉगिंग लगा रखी थी, एक शेड में था एक सन में था, तो हम उसका कंपैरेटिव एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। एंड लाइक वाइज अगर मैं यहाँ साउंड का डेटा देखता हूँ तो साउंड में जो हमारे को ये पीक्स नज़र आ रही हैं, जैसा मैं समझा रहा था कि मान लो मेरे कमरे में पंखा लगा है और वो पंखा बीच-बीच में बहुत ज़ोर की आवाज़ कर रहा है जो कि ये डेटा दिखा रहा है, तो हो सकता है उस मोटर के पंखे के साथ कोई प्रॉब्लम है and it requires preventive maintenance. आप micro:bit में जो डेटा लॉग करते हैं वो केवल इंटरनल सेंसर्स ही नहीं, एक्सटर्नल सेंसर्स का डेटा भी लॉग कर सकते हैं। जैसे यहाँ हम सॉइल सेंसर का डेटा लॉग करेंगे तो सेटअप है कि मैंने सॉइल सेंसर को जो हम पावर आउटपुट ले रहे हैं वो सीधे micro:bit से नहीं ले रहे हैं, हम उसको इस बैटरी पैक से ले रहे हैं। तो यहाँ पर ये सॉइल सेंसर के दो जो, जो प्रॉड से जो दो वायर्स हैं ये सेंसर पर जा रहे हैं। सेंसर से हमारे को चार पिन आउट मिलते हैं, वीसीसी, ग्राउंड, डीओ यानी डिजिटल आउट और एनालॉग आउट। तो इस सेंसर से हम डिजिटल सिग्नल ले सकते हैं या एनालॉग सिग्नल ले सकते हैं। मैं एनालॉग सिग्नल ले रहा हूँ, मैंने एनालॉग ए ओ पिन पर इस जंपर वायर को अटैच किया है। और फिर जो वीसीसी है वो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल पर है, जो ग्राउंड है वो बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल पर है, और सारे कंपोनेंट सेम ग्राउंड पे होने चाहिए। तो जो micro:bit का ग्राउंड है वो भी इस कॉमन ग्राउंड पर है। और जो, जो यहाँ से एनालॉग आउट पिन थी सेंसर की वो मैंने यहाँ पर पिन नंबर वन पर, micro:bit के पिन नंबर वन पर अटैच करी है। और हम सेंसर को टेस्ट करके देख सकते हैं।
जब सेंसर पानी में है तो ये जो दूसरी रेड एलईडी है ये जल जाती है और अगर मैं सेंसर को पानी से हटाता हूँ तो वो जो एलईडी है वो बंद हो जाती है। तो इससे हमें पता चलता है कि ये सॉर्ट ऑफ डिजिटल आउट है कि when wait तो वो बता रहा है कि सॉइल सेंसर मॉइस्चर डिटेक्ट कर रहा है और जब मैं बाहर निकाल रहा हूँ तो लाइट ऑफ हो जा रही है, इंडिकेटिंग कि soil sensor sensor moisture detect नहीं कर रहा है। और हमने इसका एनालॉग आउट लिया है तो हम इससे एक कंटिन्यूस वोल्टेज चेंज का सिग्नल हमें मिलेगा जिसको हम लॉक करेंगे। सॉइल सेंसर का डेटा देखने के लिए हम एक प्रोग्राम लिखते हैं। सॉइल सेंसर का डेटा देखने के लिए हमें एक वेरिएबल बनाना पड़ेगा। तो मैं एक वेरिएबल बना रहा हूँ जिसका मैं नाम दे रहा हूँ सॉइल मॉइस्चर, और मैं कह रहा हूँ कि set the soil moisture to जो हमारी एनालॉग पिन पर सिग्नल आ रहा है हम उसको रीड करना चाहते हैं। तो इसके लिए मैं एडवांस में जाके पिन्स में जाके यहाँ से ये कमांड ला रहा हूँ एनालॉग रीड, और हमने पिन वन पे लगाया है तो मैं कह रहा हूँ एनालॉग रीड पिन वन। तो मैं इस कमांड को फॉरएवर में डाल रहा हूँ। तो ये कमांड है कि forever set a variable called moisture sensor to whatever is the analog signal on pin one, उसकी जो भी वैल्यू है। और फिर हम यहाँ पर एक और कॉलम ऐड कर सकते हैं जिसको हम मे बी हम कह रहे हैं सॉयल लेट जैसे मॉइस्चर। तो मॉइस्चर, और हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं कि जो ये मॉइस्चर है ये क्या है, ये जो वेरिएबल है सॉइल मॉइस्चर। इस प्रोग्राम को मैं अपने micro:bit में डाउनलोड कर रहा हूँ और अब हमारा micro:bit तीनों डेटा ले रहा है, साउंड भी, लाइट भी, और हम ये मॉइस्चर सेंसर को मैं पानी में डाल रहा हूँ। तो ये अभी पानी में है और निकाल रहा हूँ। तो यहाँ पर अकॉर्डिंगली जो हमारा हमारे सेंसर्स हैं वो हम यहाँ पर रियल टाइम देख सकते हैं। तो जो पिंक लाइन है वो हमारा सॉइल सेंसर का रीडिंग है। तो हम इस डेटा को यहाँ डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप micro:bit में जो एच टी एम फाइल है उसको भी देख सकते हो और उसको देखने के लिए आपको micro:bit को रिकनेक्ट करना पड़ेगा, या आप ये as a C S V file ये डेटा डाउनलोड कर सकते हो और उसके बाद आप Excel या Google Sheets में जाके उसको खोल सकते हो। तो यहाँ Google Sheets में मैं कह रहा हूँ इंपोर्ट, और ये जो अभी हमने डेटा डाउनलोड किया है ये फाइल मैं इंपोर्ट कर रहा हूँ Excel शीट में। तो ये आ, हमारे पास डेटा है और ये जो डेटा है ये ठीक से लेबल नहीं हुआ है फॉर सम रीज़न, बट अगर ये जो लास्ट रीडिंग है ये सॉइल सेंसर की रीडिंग है हमारी, और अगर हम केवल सॉइल सेंसर और टाइम के हिसाब से इसको लॉग करना चाहते हैं, प्लॉट करना चाहते हैं, तो मैं ए और ई ये ए और ई ये दो कॉलम सेलेक्ट करके यहाँ इंसर्ट में जाके कह रहा हूँ इंसर्ट अ चार्ट, तो मेरे पास ये सॉइल सेंसर का जो डेटा है इसका चार्ट आ गया है। और इससे हमें पता चलता है कि कब इसमें इन्वर्स है, जब जब आ, पानी में था सेंसर तब ये वैल्यू थी। तो इसके हिसाब से हम देख सकते हैं कि पानी अगर हमने मान लो किसी एग्रीकल्चरल फील्ड में एक हज़ार ऐसे सेंसर डाले हुए थे तो उनका डेटा हम कोरिलेट कर सकते थे प्लांट ग्रोथ या क्रॉप यील्ड के साथ। अगर मैं अपने micro:bit को डिस्कनेक्ट करता हूँ और रिकनेक्ट करता हूँ तो हमारी जो नई एच टी एम फाइल है वो जनरेट हो जाएगी। और अब मैं micro:bit में जाके ये फ़ाइल खोलता हूँ तो यहाँ हमारे को एक्चुअली यहाँ पे प्रॉपरली लेबल होके हमारे को फ़ाइल मिली है कि सेकेंड्स, साउंड, लाइट, मॉइस्चर। इसको हम यहाँ पर भी विजुअल प्रीव्यू कर सकते हैं। एंड अगेन अगर मैं लाइट और साउंड बंद कर दूँ तो सॉइल मॉइस्चर का जो विजुअल रिप्रेजेंटेशन है वो ये दिख रहा है। तो ये लास्ट में मैंने जब निकाला तब ये वो स्पाइक है। और इसी तरीके से लाइट का ये डेटा है और साउंड का ये डेटा है। ये क्योंकि मैं बोल रहा था तो जो भी चेंजेस आ रहे थे micro:bit में साउंड लेवल वो यहाँ नज़र आ रहा है। And of course I think better होगा कि अगर हम इस डेटा को यहाँ से कॉपी करके और फिर अगर मैं इसको एक Google शीट में ले जाता हूँ और मैं यहाँ कॉपी करता हूँ तो हमारे को फिर प्रॉपर लेबल के साथ मिल गया। डेटा वही है जो इस वाली शीट में है, बट यहाँ पे प्रॉपरली लेबल्ड है। और एक लास्ट फाइनल चीज़ मैं आपको दिखाना चाहता था कि अगर मान लिया जाए आ, मैं डेटा सेलेक्ट कर रहा हूँ साउंड, तो अब Google Sheets और इवन Excel में आपको ये एक insights का कॉलम मिलता है जिसमें ये डेटा से ऑटोमेटिकली कुछ insights गैदर करता है। तो ये बॉटम राइट में अगर आप क्लिक करोगे तो इस ये जो केवल साउंड का डेटा जो मैंने सेलेक्ट किया हुआ है उसका ये कुछ हमें insights दे रहा है। तो अब सम तो हमारे लिए कोई मतलब नहीं है क्योंकि this is just the sum of all the cells, but average for example is interesting. तो वो कह रहा है कि एवरेज साउंड लेवल जो था वो 28 था। अब इस 28 के अगेंस्ट अगर मैं एंट्री नंबर 15 देखता हूँ तो वो 71 है। तो अब मैं कह सकता हूँ कि जो साउंड लेवल था वो कब कब ऑन दी एवरेज से सिग्निफिकेंटली ऊपर था या सिग्निफिकेंटली नीचे था। तो आ, कहने का मेरा मतलब यह है कि आजकल ये जो एनालिटिक्स है और स्पेशली जो सोडू से ए आई बेस्ड एनालिटिक्स है वो बहुत सारी आपको ऑटो जनरेटेड भी मिल जाती है। तो ये चीज़ हम किसी भी डेटा के लिए कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे सॉयल का सेंसर सॉयल सेंसर का डेटा देख के फिर इसको दबाता हूँ तो अगेन ये बता रहा है कि एवरेज जो थी वो 519 थी और यहाँ पे फिर हम ईच इंडिविजुअल एंट्री को हम कंपेयर कर सकते हैं कि 519 के against 399 how does that stand.
तो इस तरीके से आप micro:bit में जो सेंसर्स लगे हैं on board as well as any external sensors, उनका डेटा गैदर कर सकते हैं। एक लास्ट चीज़ देख लेते हैं कि अगर डेटा लॉगर में और क्या कमांड्स हैं, तो एक हमारे पास कमांड है डिलीट लॉग, बिकॉज जो micro:bit की मेमोरी है वो लिमिटेड है, तो हो सकता है कि वो फुल हो जाए। तो हम अपने उसमें एक, अपने प्रोग्राम में लिख सकते थे कि when button A press delete the whole log. And वैसे ही डेटा लॉगर में एक और है which says on log full. तो ऑन लॉग फुल अगर आपको इंडिकेशन लेना चाहते हो micro:bit पर, तो जैसे हम कह सकते थे कि कोई क्रॉस दिखा देना, तो डेटा फुल होगा तो वो वो क्रॉस दिखा देगा, या हो सकता है डेटा फुल होने पे आप कहो कि delete the log. So up to you. And the last one here is time stamp. तो टाइम स्टैम्प की कमांड आप फॉर एवर ऑन स्टार्ट पे डाल सकते हैं, और आपके आपके पास ये सारी ऑप्शन है कि आप चाहो तो कोई भी टाइम स्टैम्प नहीं आएगा, या टाइम मिली सेकेंड्स में आएगा, या सेकेंड्स, मिनट्स, आवर्स या डेज। तो बेस्ड ऑन योर प्रोजेक्ट आप इसको सिलेक्ट कर सकते हो। सो आई होप आपको micro:bit में डेटा लॉगिंग समझ में आई और आप इससे इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट्स बनाओगे।